हेलो दोस्तों, मैं रवि शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आज के हमारे सेशन में, जहां पर मैं आप लोगों के लिए डिस्कस करूंगा टॉप 25 क्वेश्चंस जनरल साइंस के। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोगों के लिए इस सीरीज में मैं लेके आया हूं। देखिए गाइस, हमारी डेली बेसिस पे तीन क्लासेस चलती हैं जिसका टाइमिंग आप नोट डाउन कर लीजिए। करंट अफेयर्स की क्लास है, सुबह चार बजे आती है, डेली आपको देखना है। टॉप 25 की क्वेश्चंस की सीरीज है जो कि आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर मैंने इसको डिजाइन किया है। और एक होता है लाइव मॉक टेस्ट, इसमें आप सभी लोगों को रहना है क्योंकि इसके अंदर मैंने आप लोगों के लिए पंद्रह हजार क्वेश्चंस की जो सीरीज है वो हमने स्टार्ट कर दी है। अगर आपको इस वीडियो की PDF फाइल चाहिए है तो आप हमारे Telegram Group से, जिसका नाम है ओनली जी के ट्विटर, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। आज का जो टारगेट है वो है 2000 लाइक का, ठीक है। कमेंट का आपको यहां पर ध्यान रखना है। मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछूंगा यहां पर पूरे सेशन में, जो कि आपको कमेंट में रिप्लाई करने हैं। और हाँ, वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, तभी यहां पर 2000 लाइक होंगे, ठीक है। इससे क्या होता है, बस मुझे मोटिवेशन मिलता है। अगर आप जितना ज्यादा पसंद करेंगे, मेरा उतना ही ज्यादा मन करेगा आप लोगों के लिए नए नए सेशंस लाने का। पहला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, निम्नलिखित में से आधुनिक मानव का सबसे निकटतम संबंधी कौन सा है? आधुनिक मानव का सबसे निकटतम संबंधी है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। यहां पर गोरिल्ला जो है ये आधुनिक मानव का सबसे निकटतम संबंधी माना जाता है। गाइज, हर एक क्वेश्चन का आंसर अगर आप कमेंट में करेंगे ना तो मैं गारंटी लेता हूं आपको, चाहे एबीसीडी क्यों ना करो, ठीक है, चाहे हर एक क्वेश्चन का एबीसीडी आंसर क्यों ना करो, लेकिन आपको कमेंट में करना है, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपकी हैबिट बनेगी बार बार में किसी भी चीज का, यहां पर आपको माइंड पर प्रेशर पड़ेगा ना, तो इसलिए अब वो चीज आपको याद भी हो जाएगी, ठीक है। मूत्र का पीला रंग निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? देखिए, मूत्र का पीला रंग जो होता है ये होता है ऑप्शन नंबर ए आपका यहां पर करेक्ट होगा। यूरिक्रोम के द्वारा यहां पर मूत्र का जो पीला रंग है वो आपको यहां पर देखने को मिलता है। अच्छा, ये क्या है? ये बेसिकली एक वर्णक होता है। क्या होता है? वर्णक, यानी कि पिगमेंट। बेसिकली आप पिगमेंट होता है ना, कलर पिगमेंट जिसे आप कहते हैं, तो वो यहां पर होता है, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है यहां पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, गैस एजेंसियों के द्वारा दी जाने वाली सिलेंडरों में रसोई गैस का रूप क्या होता है? देखो, मैंने आपको क्या बताया, गैस, तो कई बार लोग सुनकर क्या कर देते हैं, गैस ही कर देते हैं। देखो, गैस अवस्था होती है, लेकिन जब उसको कंप्रेस करके भरा जाता है ना, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा यहां पर, तरल, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका यहां पर करेक्ट होगा, तरल जो है वो आपका यहां पर देखने को मिलेगा। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, उत्परिवर्तन यानी कि म्यूटेशन का कारण क्या है? देखो म्यूटेशन का जो कारण है वो है यहां पर क्रोमोसोम्स में परिवर्तन, ये भी सही है, जीन में परिवर्तन ये भी सही है, और डीएनए में परिवर्तन ये भी सही है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपका यहां पर करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन यहां पर, आयोडीन युक्त नमक की मानव शरीर में क्या भूमिका है? तो यहां पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन सकता है। देखिए आयोडीन युक्त नमक जो है वो आप लोगों का यहां पर क्या करता है, ऑप्शन नंबर आपका यहां पर क्या होगा, यहां पर ए करेक्ट होगा। थायराइड ग्लैंड जो ग्रंथि है उसके कार्यों का नियमन करना, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन सकता है, ठीक है। ये क्या करता है, थायराइड जो ग्रंथि है इसका कार्यों का नियमन करना इसका मेन फंक्शन है यहां पर। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र क्या है, केमिकल फॉर्मूला, केमिकल फॉर्मूला आपसे पूछा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैं इसे नोट डाउन करने के लिए बोलूंगा आपको। देखो ये होता है ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है यहां पर, C A O C L two जो है ये एल है, ठीक है, सी एल टू आपको यहां पर देखने को मिलेगा। अच्छा यहां पर अगर हम इसके केमिकल फॉर्मूले का नाम की बात करें, देखो ये नाम क्या है इसका, ठीक है, ये तो केमिकल फॉर्मूला था ना, ब्लीचिंग पाउडर इसका सामान्य नाम है, लेकिन इसको बोला जाता है यहां पर कैल्शियम, लिख लीजिए मैं आपको लिखा देता हूं, कैल्शियम, कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड, क्या है यहां पर, क्लोराइड, कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहां पर, फाउंटेन पेन का आविष्कारक कौन माने जाते हैं? तो फाउंटेन पेन जो है इसके आविष्कारक माने जाते हैं, ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट होगा यहां पर। वाटरमैन जो है वो फाउंटेन पेन के आविष्कारक हैं यहां पर माने जाते हैं, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन सकता है, ठीक है। लेविस वाटरमैन इनका नाम था पूरा। अगले यूएसए के थे ये। हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु पाई जाती है? देखो हीमोग्लोबिन की बात करें तो ये आरबीसी, हमारी जो रेड ब्लड सेल्स होती है ना, उनके साथ संयोजित करके यहां पर हीमोग्लोबिन है वो इंपॉर्टेंट कार्य करता है, जो कि क्या होता है, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन करना। क्या करना, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन करना। और इसके अंदर होती है एफ ई, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यहां पर क्या होगा, सी करेक्ट होगा यहां पर। ये क्या है यहां पर, आयरन है। ये क्या है, लोहा तत्व है, लोहा, आयरन, ठीक है। अगर यहां पर भी बात की जाए, देखो एफई अगर मान लो हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है तो इससे एक डिजीज होती है जिसका नाम है एनीमिया। इस डिजीज का नाम क्या है यहां पर, एनीमिया डिजीज है। रक्त की कमी, खून की कमी आपको यहां पर देखने को मिलती है। तो यहां पर यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन सकता है। अगला क्वेश्चन, रक्त परिवहन तंत्र की व्याख्या किसके द्वारा की गई थी?
देखो ये की गई थी ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, हार्वे के द्वारा। सबसे पहले अगर हम यहां पर बात करें वन अप्रैल की, one one April nine fifteen seventy eight के अंदर विलियम हार्वे के द्वारा यहां पर, ये जो विलियम हार्वे हैं इनके द्वारा यहां पर इसका जो यहां पर रक्त परिवहन है इसकी यहां पर खोज है, व्याख्या यहां पर की गई थी। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन सकता है। रसोई गैस किसका मिश्रण है? देखिए गाइस, रसोई गैस जो है ये बेसिकली ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट हो गया यहां पर, ब्यूटेन और प्रीपेन, ठीक है, ब्यूटेन और प्रोपेन। अच्छा, एलपीजी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो ये होती है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। लिख लीजिए, मैं आपको यहां पर लिखा देता हूं, लिक्विफाइड लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस कौन सी होती है? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस जो होती है। अच्छा, इसके अंदर बेसिकली स्मेल के लिए एक गैस भरी जाती है जिसका नाम यहां पर क्या है? इसका नाम है इथाइल मार्कोप्टेन। क्या है? इथाइल मार्केप्टेन, ठीक है। अच्छा, इसका फॉर्मूला क्या होता है? C two H five S H. तो ये इसका क्या होता है? फॉर्मूला होता है जो कि गंध यहां पर फैलाता है, ठीक है। अगर मान लो रसोई की गैस अगर लीक हो रही हो तो ये कौन बताता है यहां पर? ये बताता है, गंध बताता है यहां पर, ठीक है। तो मिथाइल इथाइल मार्कोप्टेन जो है वो आपका इंपॉर्टेंट यहां पर होगा। अगला क्वेश्चन, प्राकृतिक वर्ण नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये मैंने कल भी आपको करवाया था, ये दिया था ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है यहां पर, चार्ल्स डार्विन जी के द्वारा यहां पर इसका जो यहां पर नेचुरल सिलेक्शन का जो सिद्धांत है वो यहां पर दिया गया था। अंधों के पढ़ने की लिपि को क्या कहा जाता है? देखिए, अंधों के पढ़ने की लिपि को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है यहां पर। मैं आपको बता दूं, 4 जनवरी का दिन याद रखना, क्योंकि यहां पर हमने 3 साल, हमारा ये तीसरा साल था जब हमने यहां पर जो ब्रेल दिवस है उसके रूप में हमने यहां पर बनाया। और यहां पर क्योंकि क्योंकि जो लुइस ब्रेल थे, जिस जिन्होंने यहां पर इसकी खोज की थी, लुइस लुई ब्रेल जो है यहां पर है, ठीक है, इन्होंने इस लिपि की खोज की थी, ठीक है। और यहां पर ये जो है, ठीक है, ये बेसिकली 1809 के अंदर जन्मे थे 4 जनवरी को, तो इन्हीं के जन्मदिन पर हम इस दिन को मनाते हैं। ध्वनि की तीव्रता, साउंड की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो निर्धारित होती है, किसके द्वारा निर्धारित होती है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन सकता है। ये होती है ऑप्शन नंबर आयाम पर, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका यहां पर क्या होगा? यहां पर ए ऑप्शन आपका यहां पर करेक्ट होगा, आयाम यहां पर आपका राइट आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन सकता है। देखो सीड्स क्या है?
सीड्स की अगर हम यहां पर बात करें, अच्छा ये सीड्स कौन सा सीड्स है आपको पता होना चाहिए, एस I D S वाला सीड्स है, ठीक है। अच्छा यहां पर एस का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो इसका आंसर लिख लीजिए, ये होता है यहां पर ऑप्शन नंबर आपका क्या होगा, ये है घातक मृत्यु रोग, ठीक है। अच्छा इसकी जो यहां पर फुल फॉर्म होगी वो यहां पर क्या होगी, sudden, S U double D E N, sudden infant death syndrome, ठीक है। सिंड्रोम का मतलब क्या होता है, बहुत सारी बीमारियां जब किसी व्यक्ति को लग जाती हैं तो उसे हम कहते हैं सिंड्रोम, या फिर जिसका, जिस बीमारी का कोई इलाज नहीं है उसको भी हम सिंड्रोम के नाम से जानते हैं। एंजाइम्स कैसे पदार्थ हैं, तो एंजाइम्स जो हैं वो है आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। देखो जटिल कार्बनिक पदार्थों को साधारण कार्बनिक पदार्थों में तोड़ना यहां पर किसका कार्य होता है, एंजाइम्स का। और एंजाइम्स क्या होते हैं, कैटलिस्ट की तरह कार्य करते हैं। किसकी तरह कार्य करते हैं, कैटलिस्ट की तरह कार्य करते हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका यहां पर क्या होगा, ऑप्शन नंबर आपका यहां पर क्या होगा, बी आपका यहां पर राइट आंसर होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर गाइस, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, पीत रस का कार्य क्या है। देखो यहां पर जब हम बात करते हैं पीत रस का कार्य की, तो यहां पर इसका जो कार्य है वो यहां पर क्या है, ये है यहां पर ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा। वसा का, वसा का अम्लिश, अम्लीशीकरण जो है यहां पर इमल्सिफिकेशन करना, ठीक है। यहां पर जो राइट आंसर होगा वो आपका यहां पर क्या होने वाला है, ऑप्शन नंबर बी आपका यहां पर क्या होने वाला है, बी आपका यहां पर राइट होने वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहां पर, अगला क्वेश्चन यहां पर, किस तत्व की कमी के कारण मनुष्य एनीमिया से ग्रसित होता है? देखो किस तत्व की कमी के कारण मनुष्य जो है ये एनीमिया से ग्रसित होता है, तो ये होता है ऑप्शन नंबर आयरन की, लोहे की। मैंने अभी आपको बताया ना कि खून की जब कमी होती है यहां पर, ठीक है, जब ब्लड की जब कमी होती है तो इसका मतलब क्या बोला जाता है कि आरबीसी की कमी हुई है, और जब आरबीसी की कमी होती है तो हीमोग्लोबिन जो होता है उसकी भी कमी हो जाती है, ठीक है। तो यहां पर ये कौन सी डिजीज होती है, एनीमिया, ठीक है। एफ ई इसका यहां पर क्या होता है, आपको आयरन का देखने को मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ट्रिपल एंटीजन किन तीन रोगों से बचाता है? देखो ट्रिपल एंजिन यहां पर एंटीजन जो है ये बचाता है आपको काली खांसी, ठीक है, टिटनेस और डिप्थीरिया, ठीक है। तो यहां पर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा। सोडियम कार्बोनेट का व्यापारिक नाम जो है वो यहां पर आपको देखने को मिलेगा। देखो सोडियम कार्बोनेट का जो व्यापारिक नाम है वो है ऑप्शन नंबर ए, धोने का सोडा जो है यहां पर ऑप्शन नंबर ए आपका यहां पर राइट आंसर होगा, ठीक है। यहां पर क्या है, सोडियम कार्बोनेट का रासायनिक नाम है यहां पर धोने का सोडा। अच्छा इसका फॉर्मूला क्या होता है? सबसे पहले इसका फॉर्मूला होता है N A two C O three. Important question यहां पर बन सकता है, ठीक है। इसे यहां पर धोने वाला सोडा भी, वॉशिंग सोडा भी इसे यहां पर कहते हैं। अगला क्वेश्चन, बिजली के बल्ब के अंदर कौन सी गैस भरी होती है? देखो जो बिजली का जो बल्ब होता है उसके अंदर भरी होती है, ऑप्शन नंबर सी आपको करेक्ट होगा। नाइट्रोजन, ठीक है, एक तो नाइट्रोजन गैस भरी होती है, एक आर्गन गैस भी भरी होती है। कौन सी? आर्गन गैस भी भरी होती है, जो कि यहां पर एक अक्रिय गैस मानी जाती है, ठीक है। अच्छा, बिजली का जो बल्ब होता है वो किसका बना होता है, आपको कमेंट सेक्शन में इसका जो राइट आंसर है वो आपको बताना है, ठीक है। तो यहां पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जेनेटिक कोड की खोज किसने की? जेनेटिक कोड जो होता है इसकी खोज की है यहां पर हरविंद खुराना, यहां पर हरगोविंद खुराना जो है यहां पर इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं। अच्छा, हरविंद खुराना जो है, हरगोविंद खुराना जो है यहां पर, इनके बारे में अगर हम बात करें तो ये बेसिकली इंडियन है और यहां पर ये एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने सेल के रिगार्डिंग जो अपनी थ्योरीज हैं वो यहां पर दी हैं। तो ये इकलौते ऐसे व्यक्ति हैं जो कि सेल के रिगार्डिंग अपनी थ्योरीज देते रहते हैं। पीने के पानी में क्लोरीन मिलाई जाती है, क्यों मिलाई जाती है क्लोरीन? देखो, पीने के पानी में क्लोरीन, क्लोरीन युक्त पानी रोग के कीटाणुओं से यहां पर, इसलिए यहां पर इसको यहां पर मिलाया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहां पर क्या होगा, क्लोरीन युक्त पानी रोग के कीटाणुओं से यहां पर बचाता है, तो इसीलिए यहां पर ऑप्शन नंबर आपका क्या होगा, बी करेक्ट है। शरीर में आयोडीन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? देखो, शरीर में जब आयोडीन की कमी हो जाती है तो यहां पर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, घेंगा जो रोग है वो आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। दूध के जो दांत होते हैं ये किस आयु तक गिरते हैं? देखो, दूध के दांत होते हैं, ये ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा, 16 वर्ष तक की आयु तक गिरते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी। दूध से दही जमने की कौन से जीवाणु काम कर आते हैं? तो यहां पर देखिए, जब दूध से दही जमता है ना, तब यहां पर कौन से यहां पर जीवाणु काम आते हैं, तो ये लैक्टोबैसिलस जीवाणु कौन से होते हैं, ये लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन सकता है। गाइज, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। आज का जो टारगेट है वो है 2000 लाइक का, ठीक है। इसके साथ साथ कमेंट करना, जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है वो मत भूलिएगा। और हाँ, वीडियो को शेयर तभी करना जब आपको यहाँ पर ये वीडियो देखो, अगर आपको सही में अगर ये अच्छा लगा है तो आपके पास जितने भी ग्रुप है ना उन सभी में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए गाइस, मिलते हैं आपके नेक्स्ट सेशन में। Bye everyone, take care guys.